हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन के बारे में देखेंगे। तो इलेक्ट्रॉन परिवहन एक कैटाबॉलिक प्रोसेस का अंतिम पद है तथा एक ऐसा बिंदु है जहां अधिकांश उपापचयी ऊर्जा निर्मुक्त होती है। इस प्रक्रिया में एनएडीएच और एफएडीएच टू अणुओं के इलेक्ट्रॉन जो अणुओं ने खाद्य अणुओं के ऑक्सीकरण से प्राप्त किए हैं, आणविक ऑक्सीजन को स्थानांतरित कर दिए जाते हैं। इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण के पश्चात उत्पन्न ऊर्जा का अधिकांश भाग एटीपी निर्माण में काम आता है, शेष ऊर्जा के रूप में निष्कासित हो जाता है। इलेक्ट्रॉन के एनएडीएच व एफएडीएच टू से ओ टू तक, ऑक्सीजन तक इलेक्ट्रॉन वाहकों द्वारा स्थानांतरण के दौरान एटीपी निर्माण का प्रक्रम ही ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन कहलाता है। Oxidative phosphorylation is the process by which the energy stored in NADH and FADH2 is used to produce ATP. Oxidation step यहाँ देखेंगे हम रिएक्शन में, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में NADH plus hydrogen ion plus oxygen, तो NAD plus water, FADH2 plus oxygen, FAD plus H2O। और फॉस्फोरिलेशन स्टेप में एडीपी प्लस और यहाँ प्रोड्यूस होता है एटीपी। ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन के लिए हम पढ़ेंगे कीमोऑस्मोटिक थ्योरी। ऑक्सीकरण व फॉस्फोरिलेशन के युग्मन को दर्शाने के लिए रसा परासरणीय परिकल्पना कीमोऑस्मोटिक हाइपोथेसिस दी गई है। इस परिकल्पना परिकल्पना को मिचेल ने 1961 में प्रस्तुत किया। 1978 में मिचेल को इसी कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। मिचेल के अनुसार इलेक्ट्रॉन स्थानांतरण के दौरान प्रोटॉन को माइटोकॉन्ड्रिया की अंतःकला की सी सतह से बाह्य कक्ष में स्थानांतरित कर दिया जाता है। प्रोटॉन के स्थानांतरण के परिणाम स्वरूप अंतःकला के आर पार एक इलेक्ट्रोकेमिकल ग्रेडियंट बन जाता है। इस केमिकल पोटेंशियल में पीएच में अंतर तथा विद्युत विभव इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल सम्मिलित होते हैं। ये दोनों कारक एक प्रोटॉन गतिदायी बल प्रोटॉन मोटिव फोर्स उत्पन्न करते हैं, जो प्रोटॉन को अंतःकला की सी सतह से एम सतह की ओर अभिगमन के लिए प्रेरित करता है। माइटोकॉन्ड्रिया की अंतःकला हाइड्रोजन आयन के लिए अपारगम्य होती है, इसलिए ये हाइड्रोजन आयन यहाँ पर प्रारंभिक कणों वो F zero F one A T P S complex पर उपस्थित प्रोटॉन वाहिका प्रोटीन चैनल से होकर मैट्रिक्स की ओर गति करते हैं। जब हाइड्रोजन आयन कला की सी सतह से एम सतह को प्रोटॉन वाहकों से गति करते हैं तो प्रारंभिक कण में उपस्थित A T P S enzyme A D P व पी वन तथा एटीपी परिवर्तन अभिक्रिया को उत्प्रेरित करता है। एक इलेक्ट्रॉन परिवहन तंत्र में एक N A D H plus hydrogen ion के संपूर्ण ऑक्सीकरण के दौरान छः हाइड्रोजन आयन अंतःकला से सी सतह की ओर स्थानांतरित किए जाते हैं तथा जब ये छः हाइड्रोजन आयन एम सतह की ओर एफ जीरो से F one A T P S complex के आर पार गति करते हैं तो तीन एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। इस प्रकार से हम ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरिलेशन को समझ सकते हैं। Thank you.